मस्ती की घड़ी आ गई।
नवाबों की टोली छा गई।
हम हैं छोटे नवाब।
लेकर आए हैं मस्ती बेशुमार। दिवाली में खाते हैं पकवान लाजवाब, लेकर आ गए हैं प्रोग्राम छोटे नवाब, जिसमें है ढेर सारी मस्ती और मनोरंजन बेहिसाब। तो शुरू करते हैं आज का प्रोग्राम छोटे नवाब। इसे अच्छे से कार्यक्रम में स्वीकार कीजिए सोनल का नमस्कार।
अच्छा, आप सभी को पता है कि अब कौन सा त्योहार आ रहा है?
वो तो बहुत सरल है, दिवाली आ रही है।
हाँ, दिवाली, जिसे दीपावली के नाम से भी जाना जाता है, यह दो शब्दों से मिलकर बना है, दीपक तथा आवली। दीप का अर्थ है दीपक और आवली का अर्थ है श्रृंखला यानी दीपों की पंक्ति। दीपावली का त्योहार कार्तिक मास की अमावस्या के दिन मनाया जाता है। इस त्योहार को दुनिया भर के लोग बड़ी धूमधाम से मनाते हैं। दीपावली की तैयारियां कई दिनों पहले ही शुरू हो जाती है।
हाँ, तुमने सही कहा। अच्छा बताओ कि दिवाली शब्द का मतलब हिंदी में क्या होता है?
रोशनियों का त्यौहार।
हम्म, सही कहा। इसका अर्थ होता है दिए की रोशनी।
इस दिन राम जी अपना चौदह साल का वनवास खत्म कर कर अयोध्या आए थे और उनके आने की खुशी में सभी लोगों ने घी के दिए जलाए थे।
हम्म, सही कह रहे हो आरव।
मुझे कितना पता है, तुम लोगों को पता था क्या?
हाँ, हमें पता था। अच्छा ये बताओ कि इस त्योहार को लगभग कितने लोग मनाते हैं?
सारे हिंदुस्तानी ही बनाते हैं।
हम्म।
हम्म, इस त्योहार को लगभग 800 मिलियन लोग विभिन्न तरीकों से मनाते हैं।
अच्छा।
और तुम्हें पता है, दिवाली सबका पसंदीदा त्योहार होता है।
हम्म, तुम सही कह रही हो। इसमें कितनी सारी मिठाइयाँ होती हैं, है ना सोनल?
हाँ।
और अच्छे अच्छे कपड़े भी पहनने को मिलते हैं।
हाँ, और पता है ये त्योहार धन और समृद्धि की देवी लक्ष्मी के सम्मान में मनाया जाता है।
हाँ, और कहा जाता है कि इस दिन माता लक्ष्मी हम सबको सुख, समृद्धि, धन धान्य का आशीर्वाद देने हमारे घर आती है। उनके स्वागत के लिए हम अपने पूरे घर की सहन सफाई कर रोशनी से जगमगा देते हैं।
अच्छा आराध्या, तुम क्या बोलना चाहती हो?
मैं इस पर एक कविता सुनाना चाहती हूँ।
तो सुनाओ फिर।
आई है दिवाली देखो आई है दिवाली, लेके जीवन में खुशहाली आई है दिवाली। घर आंगन में है रौनक और चारों ओर रंगोली की सजावट। दियों से सज गई है चौखटे, रंगीन हो गई हैं झालरों से दीवारें। मन में हर्ष और उल्लास फैलाने आई है दिवाली। खुशियों ने दी है आहटे, रोशनी से रोशन है सब। चारों ओर फैली है रोशनी, पटाखों की गूंज से आसमां भी हो गया है रोशन। आई है दिवाली देखो आई है दिवाली।
कविता तो बहुत प्यारी है, पर पटाखे थोड़ी जलाने चाहिए।
हाँ, तुम्हें पता नहीं है कि हम दिल्ली में ग्रीन दिवाली भी सेलिब्रेट कर रहे हैं।
हाँ।
लेकिन फिर भी कुछ लोग पता नहीं क्यों पटाखे जलाते हैं।
हाँ, तुमने सही कहा, पर मार्केट में बहुत सारे ग्रीन पटाखे भी आ रहे हैं।
और सबसे अच्छी बात मुझे तो यह लगती है कि जब दिवाली का त्योहार आने को होता है तो आसपास का वातावरण बहुत ही खुशनुमा हो जाता है, मौसम भी बदलने लगता है और गर्मी से तो हमें छुटकारा ही मिलता है।
हाँ, और जहाँ नजर जाए वहाँ ही बहुत सारी लाइटें और दिए होते हैं।
हाँ।
अच्छा, तुम्हें पता है हिंदुओं का प्रमुख त्योहार है।
दिवाली
अरे निताय, लगता है तुम कुछ सुनाना चाहते हो।
हाँ हाँ मैं एक गाना सुनाना चाहता हूँ।
फिर देर किस बात की, सुनाओ।
भज मन साधीना श्याम सुंदर, भज मन साधीना श्याम सुंदर, सुख सागर हरि श्री राधा वर, सुख सागर हरि श्री राधा वर, भज मन साधीना श्याम सुंदर, भज मन साधीना श्याम सुंदर, सकल जगत के जीवन धन प्रभु, सकल जगत के जीवन धन प्रभु, करत कृपा नीता निजाबा का तन पर, करत कृपा नीता निजाबा का तन पर, भज मन साधीना श्याम सुंदर, भज मन साधीना, भज मन साधीना, भज मन साधीना श्याम सुंदर। धन्यवाद।
अरे वाह, तुम तो बहुत अच्छा गाना गाते हो, कहीं से सीखते हो क्या?
हाँ हाँ।
कहाँ से?
श्री भारती कला केंद्र।
अरे वाह, बहुत अच्छी बात है। अच्छा, पता है दीपावली के दिन शाम को हम आरती भी करते हैं माँ लक्ष्मी की। अच्छा, किसी को भजन पता है कि हम कौन सा गाते हैं?
नहीं, तुम ही बता दो।
अच्छा, मैं बताती हूँ, पर सब मेरे साथ जरूर गाना।
हाँ हाँ जरूर।
हाँ हाँ जरूर।
श्री राम
चंद्र कृपालु भज मन हरण भव भय दारुणं, नव कञ्जलोचन कञ्ज मुख कर कञ्ज पद कञ्जारुणम। दिवाली के दिन प्रभु श्री राम चौदह वर्ष का वनवास काटकर अयोध्या वापस आए थे। तो रामायण से संबंधित मैं आप सभी से कुछ प्रश्न पूछना चाहती हूँ।
अरे वाह, पूछो तो।
तो मेरा पहला प्रश्न है कि रामायण की रचना मूल रूप से किसने की थी?
अच्छा आरव, तुम ही बताओ।
शायद ऋषि वाल्मीकि जी ने की थी।
हाँ, सही उत्तर है ये।
बिल्कुल सही बोला तुमने। अच्छा, तुम सबको पता है कि दिवाली का त्योहार सिर्फ़ भारत ही नहीं, बहुत सारे दूसरे देशों में भी मनाया जाता है।
हाँ, दिवाली का त्योहार हर देश में बड़े ही उत्साह और उल्लास के साथ मनाया जाता है। और मेरा दूसरा प्रश्न है कि राम जी को बेर किसने दिए थे?
आ, मैं बताऊँ?
हाँ हाँ बताओ आराध्या।
राम जी को बेर शबरी ने दिए थे।
अरे वाह, ये तो बिल्कुल सही उत्तर है। और यह रहा मेरा तीसरा सवाल, राम जी को कितने वर्ष का वनवास दिया गया था?
अरे ये तो बहुत आसान है, ये तो चौदह साल का वनवास काटने के लिए दिया था उन्हें।
हाँ, ये तो बहुत ही सरल सवाल था।
अच्छा चलो फिर आगे आगे देखते हैं। तो यह रहा मेरा चौथा सवाल, सीता को वन में कौन सा पशु अति प्रिय लगा था?
अभी याद तो नहीं आ रहा, पर आराध
मैं बताऊँ मैं बताऊँ।
बताओ निताय।
सोने का हिरन।
अरे वाह, आप सभी ने तो मेरे सारे ही प्रश्नों का जवाब दे दिया है।
अच्छा, मेरे पास दीपावली पर एक कविता है, मैं सुनाऊं?
हाँ हाँ सुनाओ।
दीपों का त्योहार दिवाली आई है, खुशियों का संसार दिवाली आई है। घर आँगन सब नया सा लगता है, नया नया परिधान सभी को फबता है। नए नए उपहार दिवाली लाई है, खुशियों का संसार दिवाली लाई है।
अरे वाह शाइनी, तुमने तो बड़ी ही अच्छी कविता सुनाई है। अब यह सुनकर मेरा भी मन कर गया है एक कविता सुनाने का, तो क्या मैं सुनाऊं?
हाँ हाँ शुरू हो जाओ।
बोले जय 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 श्री राम, अच्छे लगते जिनके काम, माता पिता की आज्ञाकारी, मारे दुष्ट भयंकर भारी, शबरी माँ के खाए बेर, ना कोई छोटा ना कोई गैर, सत्य धर्म की देना शिक्षा, दे पाए हर कठिन परीक्षा, सोने की लंका ठुकराए, मातृभूमि रज शीश चढ़ाए।
ये तो बहुत ही अच्छी कविता थी।
तुमने तो एक तरह से रामायण की समरी ही दे दी।
हाँ, पूरी रामायण देखने की ज़रूरत ही नहीं है अब। अच्छा, और पता है दीपावली पर लोग अपनी बुरी आदतों को छोड़कर अच्छी आदतें को अपनाते हैं, तो तुम सब क्या बुरी आदत छोड़ने वाले हो?
हाँ हाँ जरूर।
अरे तो बताओ तो सही।
मेरी तो कोई बुरी आदत है ही नहीं तो क्या छोड़ूं?
यही तो बुरी आदत है। अच्छा आरव, तुम बताओ।
शायद मैं चॉकलेट खाना बंद कर दूँगा।
कितनी चॉकलेट खाते हो? और सोनल तुम?
हम्म, मैं किसी से झगड़ा नहीं करूँगी।
इसका मतलब पहले तुम झगड़ा करते थे सबसे।
अरे नहीं नहीं।
बच के रहना पड़ेगा अब।
हाँ हाँ।
और आराध्या तुम?
मैं मोबाइल वगैरह देखना थोड़ा कम कर दूँगी।
जब भी तो तुम्हारे को चश्मा लग गया है।
हाँ शायद तुम सही कह रहे हो।
हम्म अच्छा और किसी के पास कोई अच्छी सी कविता है?
हाँ मेरे पास है।
तो सुनाओ फिर।
ठीक है। आई रे आई, जगमगाती रात है आई, दीपों से सजी टिमटिमाती बारात है आई, हर तरफ़ है हँसी ठिठोले, रंग बिरंगे जगमग शोले, परिवार को बांधे हर त्योहार, खुशियों के छाए जीवन में बहार।
बहुत ही अच्छी कविता थी।
हम्म दोस्तों मेरे पास भी एक छोटी सी कविता है, सुनाऊं?
हाँ हाँ बिल्कुल।
तो आओ आओ दीप जलाए, पटाखे हटाए, दिवाली मनाए, हमारी धरती हम ही बचाए, बिना पटाखे दिवाली मनाए।
तो फिर तय रहा, कोई भी पटाखे नहीं जलाएगा।
हाँ दीपावली का त्योहार प्रदूषण के लिए भी जाना जाता है।
हाँ हाँ।
तो आओ आज हम सब साथ मिलकर प्रण लेते हैं कि इस साल हम पटाखे नहीं जलाएँगे और प्रदूषण को कम करेंगे।
हम्म मैं भी ये प्रण लेती हूँ कि इस साल मैं पटाखे नहीं जलाऊँगी और अगर किसी को जलाते देखूँगी तो उसे भी समझाऊँगी।
हाँ क्योंकि ये हमारे अच्छे के लिए ही तो है।
हाँ।
शायद तो हम सब एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण बात भूल रहे हैं कि हम अपने रिश्तेदारों को तोहफे देते हैं और वो भी हमें तोहफे देते हैं।
हाँ तुमने सही कहा, सारी बातें कर ली पर ये तो छोड़ ही दी।
हम्म।
अरे अरे, बात करते करते तो पता ही नहीं चला कब समय भी हो गया है।
हाँ तो घड़ी कर रही है हमें इशारा, आएँगे हम फिर दोबारा। तो दोस्तों मुझे रंगोली भी बनानी है, उसके लिए मुझे बहुत सारे कलर्स भी खरीदने हैं और उससे पहले मुझे बहुत सारी तैयारी भी करनी है। तो अब मुझे जाना होगा, मुझे यानी सोनल को दीजिए इजाज़त।
आप सभी को दिवाली की।
हार्दिक शुभकामनाएँ।
हार्दिक शुभकामनाएँ। Bye bye.
आ गए हैं छोटे नवाब।
स्वागत नहीं करेंगे आप?
तो करे रेनबो को ट्यून संडे शाम सवा सात बजे।
सात बजे।